हेलो फ्रेंड्स, बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। होप सो आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी, अच्छी तरीके से आप लोगों ने कंप्लीट कर भी लिया होगा। आप लोगों का जो एमवीआई का एग्ज़ाम है जो कि 5 और 6 मार्च को है, जिसका एडमिट कार्ड आ गया है। बहुत से लोगों ने एडमिट कार्ड ऑलरेडी डाउनलोड कर चुके होंगे, जिन्होंने नहीं किया है वो डाउनलोड कर ले। मैं लास्ट में बताऊंगा कि एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है अगर किसी को प्रॉब्लम हो रहा है तो। मैं इसके बाद जो बात करूंगा पेपर थ्री जो मोटर व्हीकल एक्ट के लिए है, paper three motor vehicle inspector का जो एग्जाम है उसका पेपर थ्री है, motor vehicle act and rules के हैं, जिन्होंने जिसमें हमने ऑलरेडी बहुत सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं। थ्योरी पहले मैंने डिस्कस किया था, फिर उसके बाद क्वेश्चंस के सीरीज आए थे और इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस को मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस किए जो कि एनफ है। आपने इससे पहले जो यूपी के एग्ज़ाम्स हुए हैं, यूपी आरआई का, उसका क्वेश्चंस हुए या आपका राजस्थान के क्वेश्चंस हुए, आपने गुजरात के बहुत सारे क्वेश्चंस को देखा होगा, तो वहाँ से आपको पता चल रहा होगा कि मेरे जो एक्ट एंड रूल्स की जो प्रिपरेशन है वो अच्छे लेवल की तैयारी हो चुकी है। और जिन्होंने पढ़ा है उनको क्वेश्चंस, जो भी क्वेश्चंस जितने भी स्टेट के जो एग्ज़ाम्स थे उन्होंने अटैम्प्ट किया होगा और उन्हें लगा होगा कि हाँ मेरा जो एक्ट एंड रूल्स के जो प्रिपरेशन है वो बहुत ही अच्छे तरीके से हुआ है। ओके, और आप लोग एक्ट एंड रूल्स के लिए आप लोग बेफिक्र रहें, आपकी जो तैयारी है वो बहुत ही अच्छी है। और आप लोग अभी के जो जो समय है वो उसके लिए पेपर वन और पेपर जो आपका टू है मैकेनिकल का सेक्शंस और ऑटोमोबाइल का सेक्शन, उसे आप ध्यान दें। और पेपर थ्री के लिए जो आपके ऑलरेडी हमने जो 500 क्वेश्चंस, 300, 400 क्वेश्चंस हैं, आ, मैंने जो सीरीज दिया था, आप उसे एक बार देख लें। और आपके जो डाउट, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके रिप्लाई करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। और जिन्होंने एडमिट कार्ड ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया वो अब इस वीडियो को छोड़ सकते हैं। मैं अब इसके बाद बताता हूं कि किस तरह से एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। ओके, तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, आपको बीपीएससी के साइट पे जाना है। ये जो बीपीएससी का ऑफिशियल साइट है, आप जब होम पेज पे जाओगे तो इस तरह के आपको यहाँ पे डेट लिखा रहेगा। ओके, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जाना है अप्लाई ऑनलाइन के सेक्शन पे, आपको क्लिक करना है अप्लाई ऑनलाइन। ओके, उसके बाद आपको आना है यहाँ पे, जब अप्लाई ऑनलाइन पे आप क्लिक करोगे तो ये सेक्शंस यहाँ पे आएंगे, बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन। ओके, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है बीपीएससी ऑनलाइन एप्लीकेशन पे। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे ये आपका यहाँ पे लॉगिन का पेज ओपन हो जाएगा। ओके, तो आपको लॉगिन करना है। आपका जो यूजर नेम और पासवर्ड मिला था आपको जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा, तो उस समय जब आपने रजिस्ट्रेशन किया है तो उस समय लॉगिन और पासवर्ड आपको मिला होगा, आपको वो एंटर करके आपको लॉगिन करना है और आपका एडमिट कार्ड का सेक्शंस वहाँ पे होंगे, वहाँ पे आपको जाकर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। ओके, मैंने ऑलरेडी एक एडमिट कार्ड एक स्टूडेंट्स का मैंने डाउनलोड किया है, उन्होंने हमें सेंड किया है अभी। तो मैं आपको दिखा दूं कि ये इनका जो एडमिट कार्ड है, इनका जो एग्ज़ाम है ये है एग्ज़ाम कमला नेहरू उच्च माध्यमिक बालिका विद्यालय, ओके, गर्दनी बाग में है। ओके, तो पाँच मार्च को आप देख सकते हैं साढ़े दस से साढ़े बारह जो कि पेपर वन है, और पेपर थ्री है दो से चार। ओके, उसके बाद जो नेक्स्ट डे है छः मार्च 2022 को साढ़े दस से साढ़े बारह बजे तक मैकेनिकल इंजीनियरिंग का जो पेपर है, ओके, साढ़े दस से साढ़े बारह। तो दो दिन एग्जाम है इसके, तीन पेपर है, आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। ओके, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करें और अच्छा एग्जाम जाएगा। Okay, best of luck, thanks for watching.